नमस्कार दोस्तों, विकास STUDY circle के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग 15 नवंबर 2022 से संबंधित जो महत्वपूर्ण करंट अफेयर है उस पर चर्चा करेंगे। तो आप लोग दोस्तों वीडियो के साथ अंत तक अवश्य बने रहें तथा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को अधिक से अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न है, विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है चौदह नवंबर को। विश्व मधुमेह मधुमेह दिवस चौदह नवंबर को मनाया जाता है। अगला दोस्तों पॉइंट हमारा है, किस ग्रंथि को जैविक घड़ी कहा जाता है? तो दोस्तों जो पीनियल ग्रंथि है इसे जैविक घड़ी कहा जाता है। पीनियल ग्रंथि को जैविक घड़ी कहा जाता है। अगला दोस्तों प्रश्न है हमारा, चौदह नवंबर 2022 को किसे प्रसार भारती का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया? तो दोस्तों प्रसार भारती का मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ किसो किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों गौरव द्विवेदी, इन्हें दोस्तों जो प्रसार भारती है इसका मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। दोस्तों जो प्रसार भारती है या दोस्तों आकाशवाणी या दूरदर्शन और ऑल इंडिया रेडियो को मिलाकर इसे इसका दोस्तों गठन किया गया था। इस स्थापना की बात की जाए तो दोस्तों प्रसार भारती भारती की जो स्थापना है वह उन्नीस सौ सत्तानवे के अधिनियम से की गई थी। इसके दोस्तों पूर्व सीईओ की बात की जाए तो वह हैं मयंक अग्रवाल और दोस्तों वर्तमान में किसे नियुक्त किया गया तो गौरव द्विवेदी को। या दोस्तों पॉइंट प्रश्न जो है बहुत ही अच्छा है, आप लोग इसका ध्यान रखें। आगे दोस्तों देखिएगा अगला हमारा प्रश्न, देश की नई सत्ताईसवीं जो लेखा महानियंत्रक हैं उनका नाम क्या है? तो दोस्तों देश की नई सत्ताईसवीं लेखा महानियंत्रक सीजीए जो हैं वह भारती दास हैं। यह चीज़ ध्यान रखें आप लोग, भारती दास जो हैं वह देश की नई सत्ताईसवीं लेखा महानियंत्रक हैं। क्या दोस्तों हैं सीजीए सीजीए अगर आपसे पूछ दिया जाए कि सीएजी कौन है तो आपको पता होगा जो सीएजी हैं वह दोस्तों हैं वर्तमान में गिरीश चंद्र मुर्मू जी। यह चीज़ आप लोग ध्यान रखिए, सीजीए और सीएजी में अंतर है, इस पर आप लोग विशेष का ध्यान रखें। अगला दोस्तों पॉइंट है हमारा, बीसीसीआई के छत्तीसवें अध्यक्ष कौन हैं? तो दोस्तों बीसीसीआई के जो छत्तीसवें अध्यक्ष हैं वह रोजर बिन्नी हैं। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, किस राज्य सरकार ने कावेरी कावेरी दक्षिण वन्य जीव अभ्यारण्य को राज्य का सत्रहवां सत्रहवां जो है वन्यजीव अभ्यारण्य अधिसूचित किया है? तो दोस्तों जो तमिलनाडु राज्य है इन्हें इसने दोस्तों जो कावेरी दक्षिण वन्यजीव अभ्यारण्य इसे राज्य का सत्रहवां वन्यजीव अभ्यारण्य नियुक्त किया है या दोस्तों घोषित किया है इसको। आगे दोस्तों देखिएगा अगला प्रश्न हमारा, कडावुर स्लाइडर लोरिस अभ्यारण्य यह दोस्तों कहाँ है? तो दोस्तों कडावुर जो स्लाइडर लो, लोरिस अभ्यारण्य है यह दोस्तों है तमिलनाडु राज्य में। ये दोस्तों तमिलनाडु राज्य में है। अगला दोस्तों प्रश्न है हमारा, भारत में रामसर साइट वर्तमान में कितनी है? तो दोस्तों वर्तमान में भारत में रामसर साइट जो है वो पचहत्तर हैं और सर्वाधिक जो रामसर साइट हैं वह है तमिलनाडु राज्य में। इससे पूर्व दोस्तों उत्तर प्रदेश राज्य में सर्वाधिक रामसर साइट थी, लेकिन वर्तमान में तमिलनाडु राज्य में सर्वाधिक रामसर साइट्स हैं और भारत में कुल जो रामसर स्थल या रामसर साइट्स हैं वो पचहत्तर हैं। दोस्तों भारत का तिरपनवा जो टाइगर रिजर्व है हाल ही में इसको दोस्तों घोषित किया गया। तो दोस्तों इसका नाम है रानीपुर टाइगर रिजर्व, जो उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र में पड़ता है। तो यह चीज़ आप लोग ध्यान रखें दोस्तों, भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व जो है वह रानीपुर टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश में स्थित है। बावनवा दोस्तों टाइगर रिजर्व यह था रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व जो राजस्थान में स्थित है। आगे दोस्तों देखिएगा, जनवरी 2023 में वाराणसी और किसके मध्य दुनिया की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा शुरू होगी? बहुत ही अच्छा दोस्तों प्रश्न है। दोस्तों इसको आप लोग टिक कर लीजिएगा कि जनवरी 2022 में वाराणसी और किसके मध्य दुनिया की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा शुरू होगी। तो दोस्तों वाराणसी और डिब्रूगढ़ जो असम में स्थित है, इसके मध्य दोस्तों विश्व की सबसे लंबी क्रूज सेवा शुरू होगी। इसके इनके दोस्तों दोनों के बीच दूरी की दूरी की बात की जाए तो बत्तीस सौ किलोमीटर है। और दोस्तों यह जो क्रूज की यात्रा है वह पचास दिन तक चलेगी। इसमें दोस्तों क्रूज जो है वह बत्तीस सौ किलोमीटर की दूरी तय करेगा। दोस्तों क्रूज जो है उसका नाम क्या है? M V Ganga Vilas. M V Ganga Vilas cruise इसका नाम है। या इसमें इस क्रूज पर दोस्तों अधिकतम अस्सी लोग एक बार में जा सकते हैं। तो यह चीज़ आप लोग ध्यान रखें कि किसके किसके मध्य प्रारंभ की गई है, तो वाराणसी से डिब्रूगढ़ असम के मध्य। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला हमारा प्रश्न है, भारत की इलेक्ट्रिक डबल डेकर बस कहाँ शुरू की गई? तो दोस्तों जो भारत की इलेक्ट्रिक डबल डेकर बस शुरू की गई है मुंबई में। आगे दोस्तों देखिएगा, संघाई सहयोग संगठन की पहली सांस्कृतिक राजधानी कौन है? तो दोस्तों संघाई सहयोग संगठन की पहली सांस्कृतिक राजधानी है वाराणसी। वाराणसी दोस्तों देवों की नगरी या संघाई सहयोग संगठन की पहली सांस्कृतिक राजधानी है। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 किसे दिए जाने की घोषणा की गई? तो दोस्तों मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार जो 2022 है, इस दोस्तों 2022 में शरद कमल को दिए जाने की घोषणा की गई है। दोस्तों जो शरद कमल हैं आपको पता होगा टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। दोस्तों कॉमनवेल्थ गेम्स में जो है इन्होंने सर्वाधिक पद, पदक जीते थे और जो शरद कमल हैं दोस्तों समापन समारोह में ध्वजवाहक भी थे। यह चीज़ आप लोग ध्यान रखें। इस बार दोस्तों शरद कमल को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड जो 2022 है इसे सम्मानित किया गया है। दोस्तों अगर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की बात की जाए तो 2021 में 12 खिलाड़ियों को यह पुरस्कार दिया गया था और इसे ही दोस्तों इसका पुराना नाम तो दोस्तों राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार इसी का दोस्तों पुराना नाम है। इसकी दोस्तों जो शुरुआत है वह की गई थी उन्नीस सौ इक्यानवे से और जब शुरुआत की गई तो इसमें दोस्तों जो पहला पुरस्कार है वह दोस्तों दिया गया था विश्वनाथ आनंद को। यह चीज़ आप लोग ध्यान रखें, जो पहले प्राप्त करता प्राप्त करता थे पुरस्कार के वह दोस्तों थे विश्वनाथ आनंद। इसमें दोस्तों जो राशि है इसकी वह वर्तमान में कितनी है तो पुरस्कार की राशि पच्चीस लाख रुपए। ये दोस्तों आप लोग ध्यान रखें, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। आगामी परीक्षाओं में दोस्तों प्रश्न का परीक्षाओं में पूछा जा सकता है कि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड जो है 2022 में किसे दिए जा दिए जाने की घोषणा की गई तो शरद कमल को। यह दोस्तों टेबल टेनिस के खिलाड़ी हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स में दोस्तों सर्वाधिक पदक इन्होंने जीते भारत की ओर से और समापन समारोह में दोस्तों यह ध्वजवाहक भी थे। 2021 में दोस्तों दो बारह खिलाड़ियों को यह पुरस्कार दिया गया था। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा 15 से 16 नवंबर 15 से 16 नवंबर 2022 को पैन इंडिया तटीय रक्षा अभ्यास सी विजिल सी विजिल 2022 दोस्तों इसका कौन सा संस्करण आयोजित किया जाएगा? तो दोस्तों जो सी विजिल हमारा संस्करण है इसका संस्करण होगा दोस्तों तीसरा। सी सी विजिल दोस्तों जो तटीय रक्षा अभ्यास है इसका संस्करण है तीसरा, यह चीज़ आप लोग ध्यान रखें। अगला दोस्तों ईस्ट ईस्टर्न ब्रिज सिक्स जो है युद्ध अभ्यास यह किन देशों के मध्य होता है? तो ईस्टर्न ब्रिज सिक्स जो युद्ध अभ्यास है यह भारत और ओमान के मध्य होता है, भारत और ओमान के मध्य। अगला दोस्तों जो मिलन 2022 यह कहाँ आयोजित किया गया? तो दोस्तों मिलन 2022 जो है यह विशाखापत्तनम में आयोजित किया गया। वज्र प्रहार युद्ध अभ्यास दोस्तों 2022 इसकी बात की जाए तो यह भारत और अमेरिका के मध्य होता है और इस बार दोस्तों 2022 में बकलोह हिमाचल प्रदेश में इसका आयोजन किया गया। तो दोस्तों वज्र प्रहार 2022 इसका आयोजन बकलोह हिमाचल प्रदेश में किया गया था। आगे दोस्तों देखिएगा, 11 से 18 नवंबर 2022 तक कहाँ पर आईबीएसए नेत्रहीन फुटबॉल महिला एशियाई चैंपियन चैंपियनशिप 2022 का आयोजन किया गया? तो दोस्तों जो नेत्रहीन फुटबॉल महिला एशियाई चैंपियनशिप 2022 का आयोजन किया गया है दोस्तों कोची केरल में।
यह चीज़ आप लोग ध्यान रखिए। आई बी एस ए दोस्तों इसका फुल फॉर्म होगा इंटरनेशनल ब्लाइंड स्पोर्ट्स एसोसिएशन। दोस्तों आई बी एस ए इसकी स्थापना की गई है उन्नीस सौ इक्यासी में और मुख्यालय है वान जर्मनी में। दोस्तों आप लोग ध्यान रखें, जो नेत्रहीन फुटबॉल महिला एशियाई चैंपियनशिप है इसका आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो कोची केरल में। आगे दोस्तों देखिएगा, राष्ट्रमंडल या कॉमनवेल्थ गेम्स जो हैं 2026 का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में। दोस्तों कॉमनवेल्थ गेम्स या राष्ट्रमंडल खेल 2026 का आयोजन किया जाएगा विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में और यह दोस्तों तेईसवें क्रम के होंगे। 2022 में दोस्तों जो बाईसवें क्रम के थे राष्ट्रमंडल खेल इनका आयोजन किया गया था बर्मिंघम यूके में। दोस्तों जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2024 में तैंतीसवें क्रम के आयोजित किए जाएँगे या दोस्तों इनका आयोजन होगा पेरिस फ्रांस में। जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल हैं 2024 में इनका आयोजन किया जाएगा पेरिस में। दोस्तों पंद्रहवां पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 इसका आयोजन होगा उड़ीसा भारत में। पंद्रहवां जो दोस्तों पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 इसका आयोजन होगा उड़ीसा राज्य में, भारत में। अगला दोस्तों पॉइंट है हमारा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी। यह दोस्तों किस यूनिवर्सिटी को दी गई है? तो गुरु नानक यूनिवर्सिटी जो है अमृतसर की, इसे दोस्तों मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी दी गई है। आगे दोस्तों देखिएगा, आसियान ने किस देश को सैद्धांतिक रूप से अपना ग्यारहवां सदस्य स्वीकार करने पर सहमत व्यक्त की है? तो दोस्तों आसियान में वर्तमान में सदस्य देश हैं दस और आसियान की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सड़सठ में। मुख्यालय दोस्तों इसका है जकार्ता इंडोनेशिया में। तो दोस्तों आसियान में दस सदस्य देश थे। इस बार दोस्तों इसकी जो बैठक चल रही है इसमें दोस्तों जो हमारे तिमोर लेस्ते राज्य देश है इसे दोस्तों ग्यारहवां सदस्य स्वीकार करने की सहमत व्यक्त की है। दोस्तों जो तिमोर लेस्ते ये दोस्तों देश है यह 2022 में ही इंडोनेशिया से अलग होकर बना नया देश है दोस्तों। इसे आप लोग ध्यान रखें, जो तिमोर लेस्ते देश है यह 2022 में इंडोनेशिया से अलग होकर बना है। इसकी राजधानी की बात की जाए तो दोस्तों राजधानी इसकी है दिल्ली। दिल्ली इसकी राजधानी है। जो नया देश दोस्तों ये निर्मित हुआ है इसकी राजधानी है दिल्ली। और इसका दोस्तों अगर पूर्व इसका नाम क्या था तो पूर्व में इसका नाम था पूर्वी तिमोर और वर्तमान में तिमोर लेस्ते इसका नया नाम है। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा है गूगल फॉर डूडल 2022 प्रतियोगिता का विजेता किसे घोषित किया गया? तो दोस्तों गूगल फॉर डूडल 2022 प्रतियोगिता का विजेता घोषित किया गया सुलोक मुखर्जी को। दोस्तों सुलोक मुखर्जी जो हैं यह कोलकाता के निवासी हैं और इन्होंने दोस्तों इनका जो विषय था वह था 25 वर्ष बाद अपना भारत। इस इसके लिए दोस्तों इनका जो ये विषय था। इस पर दोस्तों गूगल फॉर डूडल 2022 प्रतियोगिता का विजेता इन्हें घोषित किया गया। अंतिम प्रश्न दोस्तों आज का हमारा है, हाल ही में प्रख्यात विद्वान आर एल कश्यप का निधन हो गया। दोस्तों ये थे इनका दोस्तों संबंध किस क्षेत्र से है? तो दोस्तों इनका संबंध है गणितज्ञ। ये दोस्तों गणित क्षेत्र से संबंध रखते थे। तो प्रख्यात विद्वान गणितज्ञ जो हमारे आर एल कश्यप, इनका निधन हो गया। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों आप लोगों को वीडियो अगर पसंद आया हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।